जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप देखना शुरू कर चुके हैं Free Education यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सितंबर मंथ के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन को ऐड किया है सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने देश का नया चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों देश के दूसरे नंबर के सीडीएस बन गए हैं, उनका नाम क्या है? अनिल चौहान। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि जो देश के फर्स्ट सीडीएस थे उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था बिपिन रावत। लेकिन दिसंबर 2021 में, कब? दिसंबर 2021 में हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत का निधन हो जाता है, ठीक है। तो पिछले लंबे समय से सीडीएस का जो पद है ये खाली पड़ा था, लेकिन देश को दूसरे नंबर के सीडीएस मिल गए हैं, ठीक है, दूसरे सीडीएस मिल गए हैं। इनका नाम है अनिल चौहान। और अनिल चौहान की हम बात करेंगे तो ये रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं। कौन है? ये रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं। और हम बात करें कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, किस राज्य से ये बिलोंग करते हैं, तो ये उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और उत्तराखंड के पौड़ी से ही ये बिलोंग करते हैं। और हम बात करें कि इनका जन्म कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इकसठ में। कब? उन्नीस सौ इकसठ में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखना है। चलिए इसी क्रम में हम बात करेंगे कि अभी हाल ही में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है ये अभी हाल ही में दिया गया है आशा पारेख के लिए। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अब हम बात करें कि ये जो 2022 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये किस वर्ष के लिए दिया गया है? दोस्तों आशा पारेख को ये वर्ष 2020 के लिए दिया गया है, ठीक है। लेकिन कब दिया गया? 2022 में दिया गया है, ठीक है। आशा पारेख जो हैं ये बॉलीवुड की फेमस एक्ट्रेस हैं। अब हम बात कर लेते हैं आशा पारेख के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की। तो आशा पारेख बॉलीवुड की प्रसिद्ध अभिनेत्री, फिल्म निर्माता और फिल्म निर्देशक हैं, ठीक है। इनका जन्म 2 अक्टूबर 1942 को और कर्नाटक राज्य में हुआ था। यदि किसी व्यक्ति को कोई अवार्ड मिलता है या फिर वो चर्चाओं में रहता है तो उसका राज्य जरूर पूछा जाता है कि वो कहाँ से बिलोंग करता है या फिर करती है, ओके। और जो आशा पारेख हैं ये उन्नीस सौ अंठानवे से 2001 तक केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड की प्रमुख भी रह चुकी हैं और उन्नीस सौ बानवे में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। आशा पारेख जो हैं ये दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली सातवीं महिला बन गई हैं, यानी कि इनसे पहले छः और महिलाएं हैं जो कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीत चुकी हैं, ठीक है। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर बताना चाहता हूं कि हमारी करंट अफेयर्स की अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के बारे में सभी को पता है कि पिछले 20 से ज़्यादा महीनों का करंट अफेयर्स आपको मिल जाएगा जनवरी 2021 से और अब तक का करंट अफेयर्स मिल जाएगा।
60 से ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक, ऐसे टॉपिक जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। इन टॉपिक के अलावा 1650 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू। हम बात करें कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे इस ई बुक के अंदर, तो टोटल 6000 से ज़्यादा और डिटेल क्वेश्चन रहेंगे। डिटेल क्वेश्चन का मतलब ये है कि जिस प्रकार से मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ ना, बिल्कुल इसी प्रकार से सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम की खोपड़ी में छेद करके आएंगे, उस एग्जाम में अच्छा स्कोर करके आएंगे। आप हमारी एक और अर्धवार्षिकी वाली ई बुक है, ये जनवरी 2022 से अब तक की अपडेट ई बुक है। तो दोनों ई बुक का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप जो भी ई बुक चाहें उसको बाय कर सकते हैं। और यदि बाय करने में कोई समस्या हो रही है, ये लिंक वर्क नहीं कर रही है या फिर प्रोसेस आपको नहीं पता, तो डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर मिलेगा, आप उस नंबर पर फ़ोन पे या फिर पेटीएम कर सकते हैं, ठीक है। और उसका स्क्रीनशॉट हमें व्हाट्सएप पर सेंड कर दें, हम आपको तुरंत ई बुक प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। बिल्कुल आसान तरीका मैंने बता दिया, भले ही मैं परेशान हो लूँ, लेकिन आप जो लोग नहीं कर पा रहे हैं पेमेंट, उनके लिए ये रास्ता बिल्कुल आसान है। चलिए नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। तो विश्व रेबीज़ दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व रेबीज़ दिवस जो है ये हर साल मनाया जाता है 28 सितंबर को। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर बात हुई है रेबीज़ दिवस की, ठीक है। तो रेबीज़ दिवस मैंने आपको बताया कि ये 28 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो रेबीज़ बीमारी तथा इसकी रोकथाम के बारे में जागरूकता फैलाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। और कोई भी दिवस हो उसकी थीम ज़रूर पूछी जाती है। तो 2022 में इसकी थीम रही है rabies one health zero death, ठीक है। और रेबीज़ की हम बात करें कि जो रेबीज़ रोग है ये वायरस से होने वाला एक रोग है और ये पागल कुत्तों, भेड़िया, लोमड़ी, चमगादड़ आदि जानवरों के काटने से हमारे शरीर में प्रवेश कर जाता है वायरस, ठीक है। और रेबीज़ रोग की यदि हम बात करें तो रेबीज़ रोग को हाइड्रोफोबिया रोग भी कहा जाता है। हाइड्रोफोबिया क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस रोग में जो मरीज होते हैं उनको पानी से डर लगने लगता है। अच्छा, जो रेबीज़ रोग होता है इसमें मनुष्य के बॉडी का कौन सा पार्ट प्रभावित होता है? तो तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, ठीक है। पूछा जाता है कि रेबीज़ रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, आप कहेंगे तंत्रिका तंत्र होता है। और रेबीज़ के उपचार के लिए क्या करते हैं? तो रेबीज़ रोधी टीका लगाते हैं। और रेबीज़ रोधी जो टीका है इसकी खोज किसने करी थी? तो लुई पास्चर ने इसकी खोज करी थी। ये सारे फैक्ट जो हैं यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो मैं यही कोशिश करता हूं कि क्वेश्चन एक हो लेकिन फैक्ट उसके संबंध में जितने बन सकते हैं सारे फैक्ट आप ज़रूर पढ़ें और मैं पढ़ाने की पूरी कोशिश करता हूं। कंटेंट कम, नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ही कम रहेंगे, लेकिन मैं समझाऊंगा बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा ने भाषा में समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार किस बेंच की सुनवाई का लाइव स्ट्रीमिंग शुरू किया है? पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने लाइव स्ट्रीमिंग शुरू किया है, यानी कि लाइव प्रसारण शुरू किया है। किस बेंच की सुनवाई का लाइव स्ट्रीमिंग किया गया है? तो दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन बेंच यानी कि संविधान पीठ का पहली बार लाइव स्ट्रीमिंग शुरू किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों चूंकि ये पहली बार किया गया है इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अच्छा, लाइव स्ट्रीमिंग सुप्रीम कोर्ट के अंदर आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे, इसका मतलब क्या है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हो रहा है अब आप इंटरनेट पर देख सकते हैं। जज कौन बैठे हैं, वकील कौन है, जज और वकील के बीच में क्या-क्या वार्तालाप हो रही हैं, क्या आर्गुमेंट कर रहा है हमारा वकील, आप पूरी जानकारी आप इंटरनेट पर स्ट्रीमिंग के माध्यम से देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने देश के गांवों के कुओं के जल स्तर को मापने के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो दोस्तों देश के जो गांव में कुआं है, ठीक है, तो इन कुओं के जल स्तर को मापने के लिए केंद्र सरकार ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। उस ऐप का नाम क्या है? जलदूत उसका नाम है। हम डिटेल की बात कर लेते हैं तो केंद्रीय ग्रामीण विकास और इस्पात राज्य मंत्री हैं, उनका नाम है फग्गन सिंह कुलस्ते और इन्होंने सितंबर 2022 को जलदूत ऐप को लॉन्च किया है। जलदूत ऐप को ग्रामीण विकास मंत्रालय और पंचायती राज मंत्रालय ने मिलकर विकसित किया है। और दोस्तों इस ऐप का उपयोग पूरे देश के हर गांव में चयनित दो तीन कुओं के जल स्तर को मापने के लिए किया जाएगा, ठीक है। और इन कुओं के जल स्तर को मापने की जो जिम्मेदारी है, जो ग्रामीण रोजगार सहायक होते हैं, जिनको हम सहायक सचिव भी कहते हैं, उनको ये जिम्मेदारी दी जाएगी। और जो इनके जल स्तर को मापेगा वो क्या कहलाएंगे? वो जलदूत कहलाएंगे। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बधिर सप्ताह 2022 कब मनाया गया? दोस्तों विश्व बधिर सप्ताह 2022 जो है ये 19 से 25 सितंबर के बीच में मनाया गया। ओके, हम डिटेल की बात करें तो विश्व बधिर सप्ताह जो है ये 19 से 25 सितंबर के बीच में मनाया गया। उद्देश्य क्या है? तो बधिर लोगों के दैनिक जीवन में आने वाले मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। 2022 के अंदर इसकी थीम क्या रही है? तो सभी लोगों के लिए समावेशी समुदायों का निर्माण इसकी थीम रही है। अच्छा, एक और दिवस है जो कि हाल ही में मनाया गया है, अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, ठीक है। और ये कब मनाया गया? तो ये 23 सितंबर को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? दोस्तों सऊदी अरब और इसके न्यू प्राइम मिनिस्टर जो हैं ये प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान बन गए हैं, यानी कि एम बी एस जो हैं ये सऊदी अरब के न्यू प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, मोहम्मद बिन सलमान, ठीक है। हम डिटेल की बात कर लेते हैं तो सऊदी अरब के किंग कौन हैं? सऊदी अरब के किंग हैं सलमा, सलमान बिन अब्दुल अजीज़ उल सऊद, ठीक है। और इन्होंने अपने बेटे प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है और अपने दूसरे बेटे प्रिंस खा, खालिद को रक्षा मंत्री बनाया है, ठीक है। तो एक बेटे को बना दिया प्राइम मिनिस्टर और दूसरे बेटे को क्या बना दिया, रक्षा मंत्री, ठीक है। और खुद कौन है, खुद उस देश के किंग यानी कि राजा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया? दोस्तों चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट और इसका नाम बदलकर शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट रखा गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने किस शहर में लता मंगेशकर चौक का उद्घाटन किया है? दोस्तों अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के अयोध्या में, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के अयोध्या में योगी आदित्यनाथ ने लता मंगेशकर चौक का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों वर्ल्ड हार्ट डे, और ये हर साल मनाया जाता है 29 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 29 सितंबर को। और 2022 में इसकी थीम क्या रही है? तो हर दिल के लिए दिल का इस्तेमाल, ठीक है, इसकी थीम रही है, यानी कि use heart for every heart. Next question है, किस शहर में आयोजित वर्ल्ड डेयरी सम्मेलन का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ने किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में ग्रेटर नोएडा में, कहाँ पर? ग्रेटर नोएडा में वर्ल्ड डेयरी सम्मेलन का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किया। डिटेल की बात कर लेते हैं दोस्तों, वर्ल्ड डेयरी समिट का जो आयोजन है ये ग्रेटर नोएडा में किया गया और इसका उद्घाटन किसने किया? पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किया, ठीक है। वर्ल्ड डेयरी समिट का विषय क्या है? तो पोषण और आजीविका के लिए डेयरी इसका विषय है और इस समिट में भारत और दुनिया भर से डेयरी से जुड़े 50 देशों के करीब 1500 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया और भारत में 48 साल बाद लगभग 1974 के बाद वर्ल्ड डेयरी समिट का आयोजन किया गया है, ठीक है। और याद रखना कि दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो अपना देश भारत जो है ये दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। नेक्स्ट वन की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र का नया मानवाधिकार प्रमुख किसे बनाया गया है? दोस्तों संयुक्त राष्ट्र का नया मानवाधिकार प्रमुख जो है ये बनाया गया है वोल्कर टर्क टर्क के लिए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो दोस्तों इन्होंने मिशेल बचेलेट को रिप्लेस किया है, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2022 टेनिस चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? दोस्तों यूएस ओपन 2022 में, और यह एक टेनिस चैंपियनशिप है और इसमें पुरुष एकल का जो खिताब है ये कार्लोस अल्कारेज ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। यूएस ओपन 2022 चैंपियनशिप का आयोजन जो है ये 13 अगस्त से 12 सितंबर 2022 तक अमेरिका के न्यूयॉर्क में किया गया, ठीक है। इस चैंपियनशिप में मेंस एकल यानी कि मेंस सिंगल यानी कि पुरुष एकल का खिताब जो है ये कार्लोस अल्कारोज ने जीता है, ये स्पेन के हैं, ठीक है। और वुमेन सिंगल यानी कि महिला एकल का खिताब जो है ये यगा सोयातेक ने जीता है और ये कहाँ की हैं? ये पोलैंड की हैं।
नेक्स्ट वन की हम बात करें तो किस राज्य में स्थित किबूथू मिलिट्री कैंप का नाम बदलकर देश के प्रथम सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया? दोस्तों जो किबूथू मिलिट्री कैंप है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और आ, हम बात करें कि इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है, तो सीडीएस बिपिन रावत के नाम पर इस मिलिट्री कैंप का नाम रखा गया है, ठीक है। इसका नामकरण जो है ये अरुणाचल प्रदेश के retired governor brigadier BD Mishra, याद रखना नामकरण किसने किया है, तो अरुणाचल प्रदेश के रिटायर्ड गवर्नर ब्रिगेडियर हैं, ठीक है, इन्होंने। और अरुणाचल प्रदेश के सीएम कौन है? पेमा खांडू, ठीक है। तो दोनों ने मिलकर इसका नामकरण किया है। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखा है? तो उत्तर प्रदेश का जो मैनपुरी सैनिक स्कूल है इसका नाम भी सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के पूर्व चीफ एडमिरल सुनील लांबा को किस देश ने मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सिंगापुर ने। हम डिटेल की बात कर लेते हैं तो सिंगापुर गणराज्य ने भारतीय नौसेना के पूर्व चीफ ऑफ नेवल स्टाफ यानी कि एडमिरल और सुनील लांबा को, ठीक है, ये सेवानिवृत्त हो गए हैं। इनको प्रतिष्ठित पिंगट जसा जैमिलंग, इसको टेंटेरा भी कहा जाता है या फिर इसको मेधावी सेवा पदक कहा जाता है, ठीक है। इस पदक से सम्मानित किया है किसने? सिंगापुर ने, ठीक है। और सुनील लांबा को ये अवार्ड भारत और सिंगापुर के बीच द्विपक्षीय रक्षा संबंधों को मजबूत करने में शानदार योगदान के लिए दिया गया है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो हाल ही में गुलाम अली को राष्ट्रपति ने राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है, वह किस केंद्र शासित प्रदेश से हैं? दोस्तों गुलाम अली जो हैं ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश से हैं। ओके, हम डिटेल की बात करें तो गुलाम अली से पहले राष्ट्रपति जी ने जुलाई 2022 में चार लोगों को राज्यसभा सदस्य के रूप में मनोनीत किया था, ठीक है। इन चार लोगों के नाम भी आपको पता रहना चाहिए। एक हैं एथलीट पीटी उषा, दूसरे हैं संगीतकार इलैया राजा, तीसरे हैं स्क्रिप्ट राइटर वी विजयेंद्र प्रसाद और चौथे कौन है? समाज सेवी वीरेंद्र हेगड़े, ठीक है। और अभी रिसेंटली किसको किया गया है? तो गुलाम अली को, ठीक है, गुलाम अली को। और गुलाम अली किस केंद्र शासित प्रदेश के हैं? तो ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस जो है ये हर साल मनाया जाता है 8 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 8 सितंबर को मनाया जाता है। और 2022 में इसकी थीम क्या रही है? ट्रांसफार्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेस 2022 में इसकी थीम रही है। थीम ज़रूर याद रखना है। और पहली बार ये दिवस जो है ये यूनेस्को के द्वारा 1965 में घोषित किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस महिला को यूके कैबिनेट में गृह सचिव बनाया गया है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत दोस्तों भारतीय मूल की महिला हैं, उनका नाम क्या है? इनका नाम है सोएला वेवरमैन, ठीक है, सोएला वेबरमैन, ठीक है। और हम बात करें कि इनकी माँ जो हैं ये तमिल हैं, ठीक है, इनकी माँ तमिल हैं और इनके जो पिता हैं ये गोवा के मूल निवासी हैं। कहाँ के? गोवा के मूल निवासी हैं और इनको यूके की कैबिनेट में गृह सचिव बनाया गया है। गृह सचिव दोस्तों जो यूके का होता है ये अपने गृह मंत्री के बराबर होता है, ठीक है, अपने देश के गृह मंत्री के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रोफेसर बीबी लाल का निधन हो गया है, वह इनमें से क्या थे? दोस्तों प्रोफेसर बीबी लाल ये प्रसिद्ध पुरातत्वविद थे। कौन थे? पुरातत्वविद। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। हम डिटेल की बात करें तो प्रोफेसर बीबी लाल जो हैं इनका पूरा नाम है ब्रजवासी लाल, ठीक है, और 10 सितंबर 2022 को 101 साल की आयु में इनका निधन हो गया। इनको हाल ही में 2021 में पद्म विभूषण सम्मान मिला था और 1968 से 1972 तक ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के डायरेक्टर भी रहे हैं और इनकी चर्चा सबसे अधिक राम मंदिर के सबूतों को उजागर किए जाने को लेकर होती रहती थी और इन्होंने बाबरी मस्जिद की नींव पर राम मंदिर खड़ा किए जाने की बात कही थी। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Formula One race Dutch Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता? दोस्तों डच ग्रैंड प्रिक्स 2022 का खिताब जो है ये मैक्स वेरस्टेपन ने जीता है। किसने? मैक्स वेरस्टेपन। और मैक्स वेरस्टेपन जो हैं ये किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये नीदरलैंड के हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी गैस ट्रांसमिशन और मार्केटिंग कंपनी गेल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो दोस्तों गेल के न्यू सीएमडी कौन बन गए हैं? संदीप कुमार गुप्ता बन गए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महिला निधि ऋण योजना किस राज्य ने शुरू करी है? दोस्तों महिला निधि ऋण योजना ये जो योजना है ये शुरू करी है राजस्थान राज्य ने। किस राज्य ने? राजस्थान ने। तो महिला सशक्तिकरण और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान राज्य ने महिला निधि ऋण योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत महिलाओं को व्यवसायों की यदि आवश्यकता है, ठीक है, तो व्यवसाय करने के लिए ऋण उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 कितने व्यक्तियों को प्रदान किए जाने का निर्णय लिया गया? दोस्तों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 जो है ये चार व्यक्तियों को दिया जाएगा, ठीक है। हम सारी डिटेल को कवर कर लेते हैं। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ये एशिया के व्यक्तियों और संस्थाओं को उनके अपने क्षेत्र में विशेष उल्लेखनीय कार्य करने के लिए दिया जाता है। 2022 में चार लोगों को ये पुरस्कार दिया जाएगा, इसकी घोषणा करी गई है, ठीक है। चार लोगों की बात करें तो सोथियारा झिम ये कंबोडियाई मनोचिकित्सक हैं, तदासी हतोरी ये जापानी नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं और तीसरे कौन हैं? बर्नाडेट मैड्रिड ये फिलीपींस के बाल रोग विशेषज्ञ हैं। चौथे कौन हैं? तो गैरी बेनचेघी और ये फ्रांसीसी पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। ये जो पुरस्कार है ये वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से फिलीपींस के सातवें नंबर के राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की स्मृति में प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। विनोबा भावे का नाम याद रखना है। विनोबा भावे जो हैं ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति हैं और इनको उन्नीस सौ अंठावन में ये पुरस्कार दिया गया था। तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में ये सारी बातें, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन, ये दिल्ली में स्थित है, इसका नाम बदलकर नया नाम क्या रखने की घोषणा करी है? तो दोस्तों इसका नया नाम जो है ये कर्तव्य पथ किया गया है, ठीक है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, कनाडा में भारत के नए उच्चायुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? दोस्तों कनाडा में और भारत के नए उच्चायुक्त जो हैं ये संजय कुमार वर्मा नियुक्त हुए हैं। कौन नियुक्त हुए हैं? संजय कुमार वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय को हाल ही में नेपाल सेना के जनरल मानद पद से सम्मानित किया गया? दोस्तों नेपाल सेना के जनरल मानद पद से हाल ही में किस भारतीय को सम्मानित किया गया है? मनोज पांडे को सम्मानित किया गया है। और मनोज पांडे कौन हैं? ये भारतीय थल सेना के प्रमुख हैं, ठीक है। कौन है? भारतीय थल सेना के ये प्रमुख हैं। याद रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। शून्य अभियान जो कि हाल ही में खबरों में रहा है, इसका लक्ष्य क्या है? दोस्तों शून्य अभियान का लक्ष्य है ईवी, ठीक है, ईवी का उपयोग करके वायु प्रदूषण को कम करना। ईवी यानी कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल, इलेक्ट्रिकल व्हीकल का उपयोग करके वायु प्रदूषण को कम करना, ये शून्य अभियान का लक्ष्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशहूर फिल्म निर्देशक जीन ल्यूक गोडार्ड का निधन 13 सितंबर 2022 को हो गया है। इन्होंने अपनी मौत के लिए क्या तरीका चुना? दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। दोस्तों जीन ल्यूक गोडार्ड जो हैं ये कौन थे? प्रसिद्ध डायरेक्टर थे और इन्होंने अपनी मौत के लिए असिस्टेड सुसाइड का तरीका चुना। ओके, सारी डिटेल को हम कवर कर लेते हैं। दोस्तों मशहूर फ्रांसीसी फिल्म निर्देशक, इनका नाम क्या है? जीन ल्यूक गोडार्ड इनका नाम है। इक्यानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इनको फ्रांसीसी फिल्म में क्रांतिकारी बदलाव का गॉड फादर माना जाता है। इनकी आखिरी फिल्म की बात करेंगे दी इमेज बुक इनकी आखिरी फिल्म है और ये 2018 में रिलीज हुई थी, ठीक है। ये कई बीमारियों से जूझ रहे थे, ठीक है, और अपनी मौत के लिए इन्होंने असिस्टेड सुसाइड यानी कि सहायता प्राप्त आत्महत्या का तरीका चुना। ये जो असिस्टेड सुसाइड है ये क्या होता है? जो गंभीर बीमारियों, बीमारियों का सामना कर रहे होते हैं मरीज, ठीक है, उनको आत्महत्या के लिए मेडिकल स्टाफ यानी कि जो फिजिशियन होते हैं इनकी मदद लेनी पड़ती है, ठीक है। तो इसको क्या कहा जाता है? इसको असिस्टेड सुसाइड कहा जाता है। नेक्स्ट वन की हम बात करें, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे शहाबुद्दीन अहमद का निधन हो गया है? दोस्तों शहाबुद्दीन अहमद, और ये किस देश के राष्ट्रपति रहे हैं? ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति रहे हैं, ठीक है। और मार्च 2022 को बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति शहाबुद्दीन अहमद का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति तो रहे ही हैं उन्नीस सौ छियानवे से 2001 तक। इसके अलावा ये 1990 से उन्नीस सौ पंचानवे तक बांग्लादेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी और एयरफोर्स ने संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक सितंबर 2022 में किस राज्य में आयोजित किया गया? तो दोस्तों गगन स्ट्राइक जो है ये इंडियन आर्मी और एयरफोर्स के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इसका आयोजन सितंबर 2022 में किया गया और पंजाब राज्य में इसका आयोजन किया गया। ओके, हम नेक्स्ट वन की बात करें तो सैन्य अभ्यास पर्वत प्रहार किस केंद्र शासित प्रदेश में हुआ है, जिसकी समीक्षा सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे ने करी है? तो दोस्तों सैन्य अभ्यास पर्वत प्रहार जो है ये लद्दाख में आयोजित हुआ है, ठीक है, और इसकी समीक्षा सेना अध्यक्ष मनोज पांडे ने करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2022 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2022 का आयोजन जो है ये गुजरात के सूरत में किया गया है, ठीक है, और इसका आयोजन जो है ये हिंदी दिवस यानी कि 14 सितंबर के अवसर पर किया गया। और केंद्रीय गृह मंत्री, ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुजरात के सूरत में अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन में भाग लिया। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो किस अभ्यारण्य को हाल ही में भारत का पहला चीता अभ्यारण्य नामित किया गया है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्य प्रदेश का एक अभ्यारण्य है, ठीक है, और ये मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है। इस अभ्यारण्य का नाम है कूनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य और इसको भारत का पहला चीता अभ्यारण्य नामित किया गया है, ठीक है। और दोस्तों सितंबर 2022 को आप लोगों को पता होगा कि आठ चीते लाए गए हैं, कहाँ से? नामीबिया देश से। कहाँ से? नामीबिया से आठ चीतों का पहला बैच लाया गया है और इस बैच को कहाँ पर छोड़ा गया है? तो कूनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में छोड़ा गया है। ये अभ्यारण्य जो है ये मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है। भारत में चीतों चीता जो हैं ये विलुप्त हो चुके थे और 70 साल बाद पहली बार चीतों ने भारत की धरती पर कदम रखा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे लंबे रबर बांध, नाम क्या है इस बांध का? गयाजी बांध। इसका उद्घाटन किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? दोस्तों इसका उद्घाटन जो है ये बिहार में किया गया। याद रखना, भारत का सबसे लंबा रबर बांध जो है इसका नाम है गयाजी बांध और इसका उद्घाटन किया गया है बिहार में। और इसका उद्घाटन किसने किया है? तो बिहार के जो सीएम हैं नीतीश कुमार, ठीक है, तो नीतीश कुमार ने इसका उद्घाटन किया है। और ये जो बांध है ये किस नदी पर बनाया गया है? तो फाल्गु नदी पर ये बांध बनाया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजू श्रीवास्तव का निधन सितंबर 2022 को हो गया, वह इनमें से क्या थे? सभी लोगों को पता होगा राजू श्रीवास्तव कॉमेडियन अभिनेता थे, ठीक है। हम सारे फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। कॉमेडियन अभिनेता राजू श्रीवास्तव का 21 सितंबर को और अंठावन वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका जन्म उन्नीस को उत्तर प्रदेश के कानपुर में हुआ था। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के कानपुर में हुआ था। इनकी पहली फिल्म तेजाब थी, 1988 में रिलीज हुई थी। ये 17 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं और इनकी आखिरी फिल्म थी फिरंगी, ये 2017 में रिलीज़ हुई थी। तो पहली फिल्म कौन सी थी, आखिरी फिल्म कौन सी थी? और इन्होंने कई कॉमेडी शो में काम किया, कॉमेडी सर्कस, देख देख भाई देख, love India love, comedy night with Kapil, the Kapil Sharma show और गैंग्स ऑफ हसीपुर जैसे कई शो में इन्होंने काम किया हुआ है। नेक्स्ट वन की बात करें तो भारत की पहली फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी यानी कि वानिकी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित की जाएगी? दोस्तों भारत की पहली फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी जो है ये स्थापित करी जाएगी तेलंगाना राज्य में, ठीक है। और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में इसको स्थापित किया जाएगा। कहाँ पर? हैदराबाद में, ठीक है। और हम बात करेंगे कि ये भारत की तो पहली यूनिवर्सिटी है, ठीक है, भारत की ये पहली है, लेकिन हम ऑल ओवर वर्ल्ड की बात करें तो ये रूस और चाइना के बाद में, ठीक है, रूस और चाइना के बाद में भारत की तीसरी है। यानी कि वर्ल्ड वर्ल्ड में पहली फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी रूस में स्थापित करी गई, इसके बाद चाइना में स्थापित करी गई और अब अपने देश भारत में करी जा रही है, वर्ल्ड की तीसरी, लेकिन भारत की पहली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी ने किस ग्लेशियर में स्थित दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र पर satellite based broadband internet service को एक्टिव किया? तो दोस्तों दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर, ठीक है। और इस पर इंडियन आर्मी ने अभी satellite based broadband internet service को एक्टिव किया है। अच्छा, ए, क्या फ़ायदा होगा इस सैटेलाइट इंटरनेट का? तो दोस्तों सियाचिन ग्लेशियर में इससे पहले इंटरनेट ना होने के कारण भारतीय सेना को कई सारी परेशानियां होती थीं, जैसे कि मैसेज ना भेज पाना या फिर अपनी दूसरी टोली के लिए फ़ोन ना लगा पाना या फिर खुफिया एजेंसी तक कोई जानकारी पहुंचाना है तो वो शेयर ना कर पाना, ठीक है। तो ये सारी परेशानियां होती थी इससे पहले, लेकिन अब इन सारी परेशानियों का समाधान हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय पत्रकार पर आधारित डॉक्यूमेंट्री वाइल वी वॉच को टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 में एम्पलीफाई वॉइसेस अवार्ड दिया गया है? तो देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारतीय पत्रकार रवीश कुमार, ठीक है, नाम याद रखना है, भारतीय पत्रकार हैं रवीश कुमार, और इन पर आधारित एक डॉक्यूमेंट्री थी, उस डॉक्यूमेंट्री का नाम क्या है? वाइल वी वॉच, ठीक है। और इस डॉक्यूमेंट्री को टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 में एम्पलीफाई वॉइसेस अवार्ड दिया गया है, ठीक है। हम बात करें दोस्तों तो जो टोरंटो फिल्म फेस्टिवल है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो कनाडा में, और सितंबर 2022 में इसका आयोजन किया गया। और एनडीटीवी के पत्रकार हैं रवीश कुमार, इन पर यह डॉक्यूमेंट्री बनी है वाइल वी वॉच्ड, इस डॉक्यूमेंट्री का नाम है, और इसी डॉक्यूमेंट्री ने एम्पलीफाई वॉइसेस अवार्ड जीता है। इस डॉक्यूमेंट्री के डायरेक्टर का नाम भी याद रखना है, विनय शुक्ला इस डॉक्यूमेंट्री के डायरेक्टर हैं। और वाइल वी वॉच डॉक्यूमेंट्री का हिंदी में नाम क्या है? नमस्कार मैं रवीश कुमार, ठीक है, इसका हिंदी में नाम है।
नेक्स्ट वन की हम बात करें, किस उद्योगपति को पीएम केयर फंड ट्रस्ट का नया ट्रस्टी बनाया गया है? यह भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पीएम केयर फंड ट्रस्ट। और इसके लिए जो नया ट्रस्टी है ये किस उद्योगपति को बनाया गया है? रतन टाटा के लिए। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक्चुअल में दोस्तों अभी पीएम केयर फंड ट्रस्ट के नए ट्रस्टियों के नाम की घोषणा करी गई 21 सितंबर को, ठीक है। और कौन-कौन नए ट्रस्टी बने हैं? तो तीन लोग नए ट्रस्टी बने हैं और तीनों लोगों का आप फोटो देख पा रहे होंगे। तो पहले कौन है? उद्योगपति रतन टाटा, ठीक है, ये पहले हैं। दूसरे कौन है? तो पूर्व सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रहे हैं के टी थॉमस, ठीक है, ये दूसरे ट्रस्टी बने हैं। तीसरे कौन है? तो पूर्व लोकसभा के उपाध्यक्ष हैं करिया मुंडा, ये तीसरे ट्रस्टी बने हैं। तो तीन ट्रस्टी बनाए गए हैं। अच्छा, जो पीएम केयर फंड ट्रस्ट होता है इसके लिए चेयरमैन कौन होते हैं? तो खुद प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री इसके चेयरमैन होते हैं। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं कि पीएम केयर फंड इसकी शुरुआत कब करी गई थी? तो 28 मार्च 2020 को इसकी शुरुआत करी गई थी, ठीक है। इस फंड के जरिए सरकार का मकसद जो है कोविड नाइन्टीन जैसी जो आपातकालीन संकट बन जाते हैं उनमें राहत मुहैया कराना इसको बनाने का प्रमुख उद्देश्य है। हम बात करें इस ट्रस्ट को कितने रुपए दान में मिले हैं अब तक, तो 2019-20 में तीन हज़ार छिहत्तर करोड़ रुपए मिले। कितने? तीन हज़ार छिहत्तर करोड़। और 2020-21 में सात हज़ार तेरह करोड़ रुपए दान में मिले, ठीक है, याद रखना। और दोस्तों ये जो ट्रस्ट है इसमें दी जाने वाली जो रकम है ये पूरी तरह से आयकर से मुक्त होती है, किसी भी प्रकार का कोई भी आयकर इस पे नहीं लगाया जाएगा। ओके दोस्तों, यहाँ पर हमने कितने क्वेश्चन को डिस्कस किया? 40 क्वेश्चन को डिस्कस किया। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हमने बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में समझाने का प्रयास किया। आई होप सारे क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे। और दोस्तों इसी प्रकार से मैं आपको फिर बोलता हूं और कि आपको इसी प्रकार से यदि डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ना है, बिल्कुल आसान भाषा में करंट अफेयर्स पढ़ना है, करंट अफेयर्स के 6000 से ज़्यादा डिटेल क्वेश्चन को पढ़ना है, तो हमारी ई बुक को आप ज़रूर बाय करें। और दोस्तों यदि आप एक बार ई बुक को बाय करेंगे तो मैं गारंटी से बोलता हूं आप कहेंगे वाह सर क्या ई बुक बनाई है। गारंटी से फिर बोलता हूं कि इस प्रकार की ई बुक पूरे मार्केट के अंदर आपको कहीं नहीं मिलेगी। ई बुक का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई दिक्कत परेशानी समस्या होती है तो हमें व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कीजिए। तो दोस्तों अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हम हमने अपने प्रीवियस वीडियो से पूछा है, ठीक है। एशिया कप 2022 की विजेता टीम कौन सी रही, एशिया कप 2022 के बारे में आप डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। आपके पॉजिटिव कमेंट हमें अंदर से एनर्जी भरते हैं और इसी प्रकार से मेहनत करके वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करते रहते हैं, ठीक है। लाइक करें वीडियो को, भाई बहनों के साथ में शेयर करें।
नए लोगों से कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन दबा लो ताकि टाइम टू टाइम और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इसी प्रकार के मंथली वीडियो देखने के लिए, टॉपिक वाइज वीडियो देखने के लिए या फिर last 6 मंथ वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। तो thank you दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ में। आप भी हमें टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं कि आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए मस्त रहिए, अपनी स्टडी में व्यस्त रहिए, अपने माता पिता भाई बहन सबका खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।